Mobile से Pdf Fike kaise Banaye, तो इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको चले जाना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में। और प्ले स्टोर में जब जाएंगे तो यहाँ पे आपको टाइप करना है डॉक स्कैनर। तो जैसे आप डॉक स्कैनर टाइप करेंगे इस तरीके से डॉक स्कैनर, तो आपके सामने कुछ इस तरीके से ये एप्लीकेशन आ जाएगा। तो इसको आपको क्या करना है, इंस्टॉल कर लेना है। और इंस्टॉल करने के बाद ये इस तरीके से कुछ ओपन होगा। और ओपन करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई देता है, कैमरा और गैलरी। तो आपको कैमरा में चले जाना है और कैमरा में जाने के बाद अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको इस तरीके से इसकी कैप्चर ले लेना है फ़ोटो का। और जैसे आप वो फ़ोटो का कैप्चर लेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आ जाता है। इसके बाद आपको कंटिन्यू पे जाना है और जैसे कंटिन्यू पे जाएंगे और कंटिन्यू पे जाने के बाद ओके करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको ओके करना है। और ओके करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे यस का निशान है, यस के निशान पे जाना है और यस कर देना है। हम्म, इसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे सेव का ऑप्शन आता है तो सेव पे जाना है। और जैसे आप सेव पे जाएंगे तो यहाँ पे दो इंटरनल स्टोरेज और माई डॉक्यूमेंट, तो जहाँ भी आपको सेव करना है तो हमें मान लीजिए कि माई डॉक्यूमेंट पे जाके सेव करना है तो माई डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हैं। और माई डॉक्यूमेंट पे जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे यूज़ this folder पे जाते हैं और अलाउ कर देते हैं। और अलाउ करने के बाद अब आपको क्या करना है कि डन पे जाना है। और डन पे जाने के बाद अब आपको क्या करना है कि आपकी जो है ये, आपकी गैलरी में सेव हो जाती है। और इस तरीके से आप अपने सैमसंग के मोबाइल से Pdf Fike बना सकते हैं। तो यहाँ पे अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इस तरह की और भी वीडियोस हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहें। तो गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए guys bye bye, take care.